Hello friends, my name is KAJAL और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UP deled 2nd semester subject Hindi. Friends, हमने कल समास डिस्कस किया था जो कि बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया था। हमने ये जाना था कि समास क्या होता है। समास का जो सिंपल अर्थ होता है वो होता है संक्षिप्त, ठीक है। और जो समास होता है वस्तुतः दो शब्दों का मेल होता है। और देखिए फ्रेंड्स, हमने समास के भेद जो कि मुख्य रूप से चार होते हैं, अव्ययी, तत्पुरुष, बहुव्रीहि तथा द्वंद्व, ठीक है। और उसके बाद जो आपका कर्मधारय तथा द्विगु तत्पुरुष के ही भेद होते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छे से हमने कल टॉपिक पे ये डिस्कस किया था और आज की इस वीडियो में आप सभी को आंसर करना होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स बॉक्स में करके पूछ सकते हो। फ्रेंड्स, चलिए हम शुरू करते हैं। अगर आपको आंसर आते हैं तो आप बहुत ही आसानी के साथ आंसर कर सकते हो, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। देखिए, आपका पहला जो आपका प्रश्न है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। और अगर आपके फ्रेंड्स नहीं जुड़े हैं तो आप उनके भी, उनको भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी जुड़ के अपनी जो स्टडी है वो कर सके। तो देखिए, पहला जो आपका प्रश्न है कि यथाशक्ति में कौन सा समास है, ठीक है। यथाशक्ति में कौन सा समास है? कर्मधारय, तत्पुरुष, द्वंद्व, अव्ययी भाव। तो फ्रेंड, जैसे कि मैंने आप सभी को बताया भी था कि जो अव्ययी भाव में कुछ आप सभी को पहचान आप याद कर लीजिएगा, ठीक है, जिसमें हमने यथा, आ, ये सब कुछ बहुत ही अच्छे से आप सभी से डिस्कस किया था। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अ, यानी सॉरी, यहाँ पे जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी, अव्ययी भाव। देखिए, यथाशक्ति में हमने कल जो डिस्कस किया था अव्ययी भाव में, और देखिए अव्ययी भाव के एक महत्वपूर्ण पॉइंट जैसे कि आपका जो द्वंद्व समास होता है, द्वंद्व समास में हमने देखा था, डिस्कस भी किया था कि जिसमें योजक चिन्ह होते हैं, ठीक है, और ये जो होते हैं वो आपके क्या हो जाते हैं, द्वंद्व समास, द्वंद्व समास होते हैं। बट देखिए कहीं कहीं जैसे कि हमने आ, जैसे कि मान लीजिए कहीं रहेगा कि धीरे धीरे, ठीक है, धीरे धीरे मान लीजिए रहेगा तो ये कौन सा समास है, तो धीरे धीरे जो है ये आपका अव्ययी समास है। अगर आप देखिए, अगर इस तरीके से वर्ड आए, यानी इसके विपरीत ना हो, जैसे कि अन्न और जल हमने देखा था, आग पानी देखा था, माता माता और पिता देखा था, भाई और बहन देखा था, चाचा और चाची देखा था, तो वो सभी क्या है, द्वंद्व समास है। लेकिन अगर सेम वर्ड आमने सामने होता है और उनके बीच में योजक चिन्ह होता है तो फिर वो आपका क्या होता है, अव्ययी भाव समास, यानी अव्ययी भाव समास होता है, तो ये याद कर लीजिएगा। और यथाशक्ति में जो हमने आ, पहले जो लागू होता है पहचान, आप कह सकते हो उपसर्ग भी कह सकते हो, अनु, यावत, प्रति, भर, जिसमें हमने भर पेट, आमरण, ठीक है, या, यावत जीवन जिसका अर्थ होता है पूरे जीवन, आजन्म यानी जन्म तक, बेखटके, भर, भरसक, प्रतिदिन, ठीक है, प्रति व्यक्ति, प्रति आय, ये सभी क्या है, अव्ययी भाव समास है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। देखिए दूसरा जो आपका प्रश्न है कि त्रिभुज शब्द में कौन सा समास है। देखिए त्रिभुज शब्द में कौन सा समास है? ऑप्शन ए षष्ठी तत्पुरुष, ऑप्शन बी द्विगु तत्पुरुष, ऑप्शन सी मध्यम पद लोपी, ऑप्शन डी अलुक। तो फ्रेंड्स हमने जो डिफिनीशन द्विगु समास का डिस्कस किया था वो यही था कि जिस कर्मधारय समास का पहला पद, ठीक है, द्विगु समास का जो परिभाषा होता है आप वो भी याद कर लीजिएगा कि जिस समास का पहला पद संख्या बोधक हो वह द्विगु समास कहलाता है। और उसी प्रकार हमने बहुव्रीहि समास भी देखा था। और देखिए आपका सबसे ज़्यादा जो कंफ्यूज होता है वो कहाँ पे, आपका बहुव्रीहि समास में और कर्मधारय समास में और द्विगु समास में, इन तीनों में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होते हैं। देखिए फ्रेंड जो बहुव्रीहि समास होता है और जो द्विगु समास होता है, इसमें भी देखिए अगर हमने कहा कि चतुरानन, ठीक है, और हमने बोला त्रिभुवन, तो त्रिभुवन और चतुरानन, इसमें आप देखो इसमें भी चार, क्योंकि आप कहोगे कि इसमें भी तो चतुरानन में चार है और इसमें भी अगर आप कहो त्रिभुवन में तीन है, तो इसमें आप किस तरीके से पता लगाओ क्या इसमें अंतर होता है, क्यों ये बहुव्रीहि समास हो जाता है और क्यों ये द्विगु समास होता है। तो फ्रेंड्स देखिए जो द्विगु समास होता है वो एक एक संख्याओं के समूह को बताने के लिए होता है, और जो बहुव्रीहि समास होता है ज्यादातर अगर बोले तो देवी देवताओं के आप कह सकते हो कि जो बहुव्रीहि समास का पद होता है वो किसी थर्ड पर्सन के लिए होता है, यानी आप कह सकते हो कि ना कि इसका पहला पद और ना ही दूसरा पद, इसका कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, बल्कि किसी तीसरे पद की आप कह सकते हो जो बहुव्रीहि समास की जो डिफिनीशन होता है, हमने कल डिस्कस किया था कि समास में आए पदों को छोड़कर जब किसी अन्य पदार्थ की प्रधानता, तब उसे हम बहुव्रीहि समास कहते हैं, यानी किसी अन्य व्यक्ति, जैसे कि हमने कहा था ना चतुरानन, चार है आनंद जिसके, यानी अगर आप इस तरीके से भी रिलेट कर सकते हो, अर्थात हम किसी ब्रह्म, यानी हम किसी तीसरे पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं ब्रह्मा, अगर वहीं अगर हम कहें नौ ग्रह, तो यहाँ पे ये नौ ग्रहों का समूह, ठीक है, नौ ग्रहों, नौ ग्रहों का समाहार, तो इस तरीके से आप रिलेट कर सकते हो। और बहुव्रीहि समास में आप सिर्फ बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, केवल और केवल देवी देवताओं से रिलेटेड करके चतुरानन हो गया, लंबोदर हो गया, ठीक है, अब पंचानन हमने कल पूछा भी था तो आ, आप सभी ने आंसर ही बिल्कुल सही दिया था, ठीक है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप सभी का केवल और केवल यानी बहुव्रीहि समास में आप यही याद कर लीजिएगा कि देवताओं से रिलेटेड करके पूछा जाता है, यानी इसमें कोई भी पद जो होता है वो आप कह सकते हो इसके प्रदान किसी अन्य व्यक्ति के लिए बोला जाता है कि मान लीजिए लंबोदर, यानी लंबा है उदर जिसका, तो किसका है, तो गणेश जी का। तो यहाँ पे हमारा क्या रहेगा, तो वहाँ पे हमारा बहुव्रीहि समास रहेगा। तो आई होप कि आपके जो डाउट्स होंगे वो क्लियर हो गए होंगे, या फिर आप इस तरीके से भी याद कर सकते हो, मतलब कि उसके शरीर यानी बॉडी को लेकर। देखिए चार है आनंद जिसके, ठीक है, दस आनंद, दस है आनंद जिसके, तो यहाँ पे क्या उससे सर जिसके, जिसके बस याद करिए तो वहां पे आपका हंड्रेड परसेंट बोल रही हूँ सही होगा, वहां पे होगा आपका बहुव्रीहि समास। ठीक है, द्विगु समास में बस ये याद रखना है कि इसमें संख्या यानी पहला पद जो होता है वो संख्या होता है, संख्या बोधक होता है। तो इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पे त्रिभुज जो होगा वो हो जाएगा, अब खुद देखिए त्रिभुज यानी तीन भुजा हो, तो यहाँ पे तीन भुजा का समूह, तो यहाँ पे क्या होगा आपका द्विगु समास होगा, न कि बहुव्रीहि समास। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी होगा। ती, तीसरा जो आपका प्रश्न है कि देशभक्त में कौन सा समास है, बहुव्रीहि समास, द्वंद्व, अव्ययी भाव, षष्ठी तत्पुरुष। तो फ्रेंड जैसे कि हमने द्वंद्व तो होगा नहीं, इसमें तो आ, योजक का चिन्ह और होता है, अव्ययी भाव भी नहीं होगा, इसमें तो शुरू में क्या लगता है आपका आ, उपसर्ग लगता है, बहुव्रीहि भी नहीं होगा, इसमें देवताओं का नाम आता है। सिर्फ बहुव्रीहि से रिलेट करो तो देवताओं के नाम से ही जिनकी उपमा इस तरीके से आप कह सकते हो। और जो षष्ठी तत्पुरुष है, ठीक है, यहाँ पे ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी हमने कल डिस्कस किया था जो तत्पुरुष होता है इसके भी छह भेद होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ रहा है, देशभक्ति में कौन सा समास है, तो फ्रेंड देशभक्ति में कौन सा सम, आ, समास है, तो वो है संप्रदान। ठीक है, और संप्रदान कितने नंबर पे है, तो छठे नंबर पे है, तो इसलिए यहाँ पे षष्ठी तत्पुरुष। उसी प्रकार देखिए जो आपका कर्म, जो कर्म तत्पुरुष है, कभी कभी पूछ देता है, मान लीजिए पूछ देगा कि कुंभार, ठीक है, कुंभ, कुंभ को बनाने वाला या कुंभार कौन सा तत्पुरुष या कौन सा समास है, तो वहां पे देगा द्वितीय तत्पुरुष। वहां पे ये नहीं लिखा रहेगा आपका कर्म तत्पुरुष, तो इसलिए आप कारक को याद कर लीजिएगा जिससे कोई बाद में डिफिकल्टी ना आए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हो जाएगा देशभक्त, यानी यहाँ पे जो इसका हो जाएगा देश के लिए भक्त, यानी जब षष्ठी तत्पुरुष क्या होता है, के लिए, है ना, संप्रदान के लिए, देवालय देव के लिए आलय, युद्ध भूमि युद्ध के लिए भूमि, विधानसभा विधान के लिए सभा, तो इसलिए यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा षष्ठी तत्पुरुष। देखिए चौथा जो आपका प्रश्न है ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, चतुर्भुज शब्द में कौन सा समास है, द्विगु, अव्ययी, बहुव्रीहि, तत्पुरुष। तो फ्रेंड्स अब बहुत ही आसानी से देखिए चतुर्भुज, चार भुजाएं हैं जिसके, है ना, जिसकी इस तरीके से अगर आप करोगे तो बहुत ही आसानी से साथ आप बता सकते हो। तो यहाँ पे होगा बहुव्रीहि समास। अगर यही करें चार भुजाओं का समूह तो गलत होगा ना, यहाँ पे द्विगु नहीं होगा, यहाँ पे जो होगा चतुर्भुज, यानी चतुर्भुज शब्द में कौन सा समास है तो वो होगा बहुव्रीहि समास। ऑप्शन नंबर यहाँ पे C is the right answer. देखिए फ्रेंड्स, अगला जो आपका प्रश्न है कि दही बड़ा शब्द में कौन सा समास है? सप्तमी तत्पुरुष, द्विगु, मध्यलोपी, अलुक। तो फ्रेंड्स ये भी देखिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए इसमें आपका द्वंद्व समास नहीं है, क्योंकि देख सकते हो इसमें योजक चिन्ह है, लेकिन इसमें आपका क्या है, द्वंद्व समास नहीं है। तो वहां पे राइट आंसर क्या होगा, सप्तमी तत्पुरुष। ठीक है, छठा जो आपका क्वेश्चन है कि आजकल, आजकल शब्द में कौन सा समास है? अव्ययी समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास। तो फ्रेंड देखिए आज और कल शब्द में देखिए आज और कल हम ऐसे भी बोल सकते हैं, आज और कल या आज डैश कल। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा सिक्स का, वो हो जाएगा डी, द्वंद्व समास। उसके बाद देखिए पंच पात्र शब्द में कौन सा समास है? तो देख सकते हो पहला पद संख्या बोधक है, तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा द्विगु, यानी कर्मधारय, बहुव्रीहि, द्विगु, तत्पुरुष। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा द्विगु, न कि बहुव्रीहि। बहुव्रीहि में केवल देवताओं से रिलेटेड होता है, तो यहाँ पे देखिए द्विगु इज द राइट आंसर. आठवां जो आपका क्वेश्चन है कि शोकाकुल शब्द में कौन सा समास है? कर्मधारय, तत्पुरुष, द्वंद्व। उसके बाद जो है वो है आपका यहाँ पे देख सकते हो द्विगु। तो फ्रेंड देखिए शोकाकुल शब्द में कौन सा समास है? कर्मधारय होगा नहीं, क्योंकि कर्मधारय में क्या होता है कि इसकी जो कर्मधारय की डिफिनीशन होती है वो ये होती है कि जिस तत्पुरुष समास के समस्त पद समान रूप से प्रधान हो तथा विशेष्य और विशेषण भाव को प्राप्त होते हुए, देखिए जैसे कि आपका नीला कमल हमने डिस्कस किया था, ठीक है, नीला कमल यानी जो कमल है वो नीला है, तो यहाँ पे कमल की क्या दी जा रही है, उपमा दी जा रही है, उसका विशेषण और विशेष्य बताया जा रहा है इस प्रकार से। जैसे कि महात्मा, तो महान है आत्मा, यानी जो आत्मा है वो क्या है, महान है। उसी प्रकार से श्याम सुंदर, ठीक है, यानी क्या श्याम जो है क्या है, सुंदर है। उसी प्रकार से हमने महा, महाकाव्य यानी काव्य क्या है, महान है। तो इस तरीके से जो उपमा दिया जाए तो वहां पे क्या होता है, वहां पे आपका कर्मधारय होता है, यानी जहां पे विशेष और विशेषण का भाव प्राप्त हो वहां पे कर्मधारय समास होता है। तो शोकाकुल तो होगा नहीं। यहाँ पे तत्पुरुष देख सकते हो, यहाँ पे ये राइट आंसर हो जाएगा, द्वंद्व भी नहीं होगा, द्विगु भी नहीं होगा, तो शोकाकुल इज द राइट आंसर. सबसे पहले हम क्वेश्चन को छांटते हैं कि इसमें से कौन सा नहीं होगा, एक ऑप्शन हमारा बचेगा वही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तत्पुरुष में ये याद रख लीजिएगा कारक आ जाते हैं, तो इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, आप सभी का option number B is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए नील गाय। अब ये आप बहुत ही आसानी से आसानी के साथ बता सकते हो। अभी जस्ट मैंने बताया नील गाय यानी क्या हो रहा है, उपमा दिया जा रहा है। नील गाय में कौन सा समास है? तत्पुरुष, अव्यय, द्वंद्व, कर्मधारय। यानी नील गाय यानी नीली है गाय, आप इस तरीके से कह सकते हो, यानी गाय की उपमा दी जा रही है तो यहाँ पे होगा कर्मधारय, यानी option number C is the right answer. उसके बाद देख सकते हो दसवां जो है वो है रोग से पीड़ित। ठीक है, इस तरीके से आप कह सकते हो ना रोग से पीड़ित, तो यहाँ पे से आया है तो इसलिए हमारा क्या होगा, कर्मधारय भी नहीं होगा, अव्यय भी नहीं होगा, द्वंद्व भी नहीं होगा, यहाँ पर होगा हमारा तत्पुरुष समास, यानी option number B is the right answer. उसके बाद देखिए अगला जो है, यही मैंने कल पूछा था पंचानन में कौन सा समास है, और आप सभी ने आंसर भी सही किया था, और द्विगु, बहुव्रीहि, कर्मधारय, अव्यय। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हो जाएगा बहुव्रीहि। ठीक है, अगला आपका रसोई घर। रसोई घर में कौन सा समास है? तत्पुरुष, बहुव्रीहि, द्वंद्व, कर्मधारय। आपका विद्यालय हो गया, रसोई हो गया, ये सभी क्या है? तत्पुरुष। तो यहाँ पे क्योंकि रसोई के लिए घर है ना, रसोई के लिए घर, विद्यालय के लिए आलय, तो यहाँ पर जो हो जाएगा वो हो जाएगा तत्पुरुष समास, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद देखिए लोकनायक में कौन सा समास है? लोकनायक यानी तत्पुरुष, द्विगु, द्वंद्व, अव्यय। यहाँ पे वैसे ही सही नजर आ रहा है तत्पुरुष। लौह पुरुष, देखिए लौह पुरुष यानी क्या दी जा रही है, उपमा दी जा रही है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कर्मधारय, तत्पुरुष नहीं होगा, द्विगु नहीं, द्विगु यानी आप सिंपल याद कीजिए कि जिसकी उपमा दी जाती है, जिसमें विशेषण और विशेष्य के भाव आते हो, वहां पे क्या होता है आपका कर्मधारय होता है। तो लौह पुरुष, क्या भाव आ रहा है ना लौह पुरुष का, तो यहाँ पे हो जाएगा जो पुरुष है वो क्या है, लौह है, तो एक भाव है। यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा कर्मधारय, option number A is the right answer. उसके बाद देखिए पंद्रह नंबर है मुंह तोड़। मुंह तोड़ में कौन सा समास है? तत्पुरुष, अव्यय, द्विगु, द्वंद्व। तो फ्रेंड्स तत्पुरुष, यहाँ पे मुंह तोड़ में कौन सा समास है, तो वो हो जाएगा तत्पुरुष। अव्यय तो होगा नहीं, द्वंद्व भी नहीं होगा, द्विगु में भी, द्विगु तो होगा ही नहीं क्योंकि ये संख्यावाची होता है, तो इसलिए मुंह तोड़ में क्या होगा, तो वो हो जाएगा तत्पुरुष, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद देखिए सोलह का है कि निम्न शब्दों में कौन कर्मधारय समास का उदाहरण है। अब देखिए कौन कर्म कर्मधारय समास का उदाहरण है, यथोचित, पर्ण कुटीर, दोपहर, विद्यालय। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, यथोचित ये तो होगा नहीं, दोपहर ये भी नहीं होगा, विद्यालय हमारा तत्पुरुष है, है ना, तो यहाँ पे पर्ण कुटीर is the right answer. ठीक है, यहाँ पे पर्ण कुटीर कर्मधारय समास का उदाहरण है, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि यहाँ पे पर्ण कुटीर है क्या कर्मधारय समास, यानी किसी की उपमा जब दी जाती है तो वहां पे हमारा जो हो जाएगा वो हो जाएगा पर्ण कुटीर।
तो देखिए इसके बाद देखिए सत्रह नंबर आपका प्रश्न है कि निम्न शब्दों में कौन द्विगु समास का उदाहरण है? सतसई, हानि लाभ, ठीक है, दीनानाथ और लौ पुरुष। अब देखिए फ्रेंड्स सत्रह नंबर जो प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमने देखा था द्विगु समास में क्या होना चाहिए कि आ, नंबर होना चाहिए, बट आप यहाँ देख सकते हो कि निम्न शब्दों में कौन द्विगु समास का उदाहरण है। तो यहाँ पे देखिए सतसई, हानि लाभ, दीनानाथ, लौ पुरुष तो होगा नहीं। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सत सही, यानी सत तो क्या है यहाँ पे सात जैसे आ रहे हैं ना, सत यानी सात, यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछता है। तो यानी प्रथम पद में कोई भी संख्या बोधक आता है तो वहां पे आपका द्विगु समास होता है। जरूरी नहीं है कि वो सात ही पूछे, वहां पे सत सही पूछ सकता है, ठीक है, पंच चतुर्थ तृतीय इस तरीके से पूछेगा तो वो आपका द्विगु समास होगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। अट्ठारह नंबर आप देख सकते हो कि निम्न में कौन द्विगु समास नहीं है। तो देखो नवरात्र भी होगा, नवग्रह भी होगा, त्रिलोक भी होगा। यहाँ पे अट्ठारह का जो हो जाएगा चतुर्भुज, क्योंकि ये बहुव्रीहि है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी ये द्विगु समास नहीं है, ठीक है। उन्नीस नंबर आपका प्रश्न है कि निम्न में से कौन द्वंद्व समास का उदाहरण नहीं है। अब देखिए देश विदेश, ठीक है, पाप पुण्य, ओके। उसके बाद देखिए यहाँ पे धर्म भ्रष्ट, तो ये तो तीन है, तीनों हैं, लेकिन जो आपका यहाँ पे देख सकते हो राग द्वेष, ये आपका क्या है, ये आपका द्वंद्व समास नहीं है। तो यहाँ पे ये जो गलत जो बीच में योजक चिन्ह लगा दिया गया है वो गलत है, ठीक है। यहाँ पे पाप पुण्य सही लग रहा है, दे, देश विदेश भी, धर्म भ्रष्ट, तो यहाँ पे ये तीनों ही करेक्ट हो जाएगा, लेकिन राग द्वेष और रोग क्या है आपका राग द्वेष, तो ये गलत है। Option number D is the right answer. Twenty आपका प्रश्न है कि निम्न में से कौन कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है। तो देखिए नील कमल, बिल्कुल सही, कमल है नीला, विशेषण और विशेष्य का भाव आ रहा है। नील गाय, तो यहाँ भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। महावीर, मतलब कि जो वीर, जो आपका वीर है क्या है, महान है, है ना। पीताम्बर, पीताम्बर तो नहीं होगा ना, ये किसी की उपमा थोड़ी ना दी जा रही है, तो इसलिए यहाँ पे ये option number D is the right answer हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स समास से रिलेटेड इतने ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा टफ नहीं पूछे जाते हैं, और हंड्रेड परसेंट तय है कि आप एग्जाम में जब कोई भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, यानी समास से रिलेटेड, वो बहुव्रीहि समास पूछे, द्वंद्व समास पूछे, द्विगु पूछे, आप बहुत ही आसानी के साथ करके आओगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स मित्रों को शेयर कर दीजिए। मिलते हैं। और हाँ, अब भी आपको बहुव्रीहि और कर्मधारय और द्विगु समास में कोई भी डाउट लग रहा है तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हो। हम फिर से कल बहुत ही अच्छे से आप सभी के जो डाउट्स है वो जरूर दूर करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स मित्रों को शेयर कर दीजिए। Thanks for watching, take care and best of luck. हाँ, और नोटिफिकेशन नहीं जाता है तो मैं टेलीग्राम पे शेयर कर देती हूँ, आप वहाँ से ज्वाइन होकर देख सकते हो। फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, take care and best of luck.